तो चलो start करते है सिर्ब से पहला वेब क्या है देखो वेब als ml वेब डॉसर वेब डॉसर यीम करते हैं वेब ब्राउशल के लिए यह जांपल जबंट थ ब्राउजर करते हैं थीक तो यह फिर इसके ब्राजर से इसके थ्रूं कि इंटर्वीव में पूछ ले वाट इस वेब ब्राउसर क्या है एक अप्लिकेशन के लिए जैसे मालो अगर हम लोग क्रोम ओपन करेंगे वहां से हम लोग मेली मालो अगर हम लोग यूटूब देखना है तो हम लोग youtube.com हम लोग सर्च करेंगे तो हम लोग क्या है उस web browser के थूँ हम लोग क्या कर रहे हैं websites को access कर रहे हैं तो web browser is an application for accessing websites when a user requests a web page from a particular website जब कोई user एक particular web page को जब request करता है जैसे मालो youtube.com अगर उसको हम लोग request कर रहे हैं ठीक है from a particular website then the browser retrieves its files from a web server तो देखो एक server है जहाँ पर क्या है यह youtube.com का जो domain है वहाँ पर stored है then यह browser क्या करेगा मालो यह मालो एक वो server है ठीक है यहाँ पर मालो youtube.com का domain है यहां पर माल लो Facebook का है, ठीक है, यहां पर माल लो Twitter, यानि कि अभी जो X है, उसका माल लो domain है यहां पर, तो यहां से क्या है, वो fetch करेगा, यहां से वो fetch करेगा, then तुमको जो है, वो YouTube.com में लेकर जाएगा, so the browser retrieves its file from a web server, and then displays the page on the user screen, then only हम लोगो जो है, यह YouTube का जो है, वेब WhatsApp, tablets, and smartphone, तो समझ में आया, web browser क्या है, तो web browser एक application है, जिसके थूँ हम लोग website को access कर सकते है, तो जैसे हम लोग requests करेंगे, तो और अपना file कहां से retrieve करेगा, सर्वर से डिट्रीव करेगा, then only हम लोग के सामने वो present करेगा, ठीक है, then only वो हमारे सामने वो present करेगा, चलो, next आगे बढ़ते हैं कि web browser काम कैसे करता है, web browser काम कैसे करता है, देखो सबसे पहले हम लोग URL यहाँ पर input करते हैं, जैसे मालो www.youtube.com, हम लोगों ने यहाँ पर जो है, उसका URL, हम लोगों ने यहाँ पर input किया, then जो browser है न, वो क्या करेगा, उसका IP address ढूंडेगा, कहां से, ठीक है, वो domain name system, जिसे हम लोग DNS कहते हैं न, domain name system, तो उससे जो है, वो उसका जो है, सर्वर से वो उसका IP address ढूंडेगा, then the browser initiates a connection with the server, then वो जो क्या करेगा, वो connection है के establish करेगा, उसके बाद वो एक HTTP request भेजेगा, किसको web server को HTTP request भेजेगा, यानि की काम कैसे चल रहा है, सबसे पहले मालो, तुम एक person हो, ठीक है, तुमारे पास, मालो screen है, यहाँ पे तुमने वो youtube.com यहाँ पे लिखा, then वो क्या करेगा, वो IP address ढूंडेगा, ठीक है, IP address, वो उसका IP address ढूंडेगा, अब IP address मालो उसको मिल देन वो क्या करेगा, वो एक connection establish करेगा, वो इसके साथ जो है connection establish करेगा, किस से, server से, जो server है, उससे connection establish करेगा, यहाँ से जो है, वो data fetch करके, तुमको जो है screen में provide करेगा, ठीक है, तो the server handles the request and sends out an HTTP response, then the browser renders and displays the HTML content, यानि की HTML content, यानि की web page में मालो, जो content है, उसको तुमारे साम करता है, तो जैसे मैंने कहा, यह server से, जो है, directly तुमारे PC में जो है, उसका डिस्पले देखने मिलेगा, अब इसमें देखो, कुछ यहाँ पे जो है, abbreviations यहाँ पे use किये गया है, जैसे URL, what is URL, URL का full form, यह भी पूछ लेता है exam में, URL का full form क्या है, universal resource locator, ठीक है, what is URL, universal resource locator, य यह क्या है, यह address है, of a given unique resource on the web, यानि की www.youtube.com, ठीक है, यह जो है, यह क्या है, एक unique address है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, URL, universal resource locator, जिसके थुरू हम लोग यह YouTube के access कर पाएंगे, जिसके थुरू, यानि कि हम लोग बोल सकते हैं कि हमारे घर का जो address है, हमारे घर का जो address है, that is URL, और अगर कोई अगर इस address के थुरू अगर आ रहा है, then वो हमारे साथ वो मुलाकात उसका होगा, ठीक है, तो अगर हम लोग को YouTube को अगर access करना है, then हम लोग को URL का इस्तमाल करना पड़ेगा, clear है, clear है सरोजीनी, clear है, चलो, अब आ जाते हैं HTTP, what is HTTP, HTTP जो है एक protocol है, that allows the fetching of resources, जो क्या है, जो resources है, उसके अंदर मालो जो resources है, website, ठीक है, उसको fetch करने मदद करता है, जैसे मालो HTML documents, मालो web page में कैसे वो, कौन से, designing से जो है, उस web page को बनाया गया है, ठीक है, it is a client server protocol, which means your web browser initiates request, यानि कि हमारे जो browser है, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे देखा लिए, browser ने क्या किया, request initiate किया, then only request जो है, वो fulfill होके हम लोगों को अपना screen में दिखा, ठीक है, तो वो किस के थुरू हो रहा है, HTTP के थुरू हो रहा है, एक और term आता है, यहाँ पे IP address, IP address क्या है, it identifies the location of a specific server, ठीक है, वो जो server है, उसका location को जो है, यहाँ पे, यहाँ पे जो है, locate किया ज उसे हम लोग क्या कहेंगे, IP address कहेंगे, that's connected to the internet, and each website has its own unique IP address, याद रखना, exam में भी पूछ लेता है, कि हर एक website का जो है, अपना खुद का IP address होता है, and can have multiple IP addresses when hosted at multiple location, and मान लो, अगर उसको multiple location से अगर उसको host किया जा रहा है, then उसका multiple IP address हो सकता है, for example, a common IP address for Facebook is 175.240.241.35, यह जो है, मैंने कि, यहाँ पे एक example लिया है, but मान लो, वो अगर multiple location, जैसे मान लो, हर एक continent में, या फिर हर एक country में मान लो, उससे अगर host किया जा रहा है, then उसका IP address क्या होगा, change हो जाएगा, तो Facebook का IP address, different type address हो सकता है, but उसका एक common IP address भी होगा उसका, ठीक है, then आ जाते हैं, DNS यानि की domain name system में आ जाते हैं, DNS, वो क्या है, वो एक database है, जिसके पास क्या है, हर एक domain का record रहता है, हर एक domain का record रहता है, जैसी हम लोगों को जरुरत पड़ेगा, हम लोग जो है, वहाँ से उसको fetch कर सकते हैं, so it helps discover websites using human readable address, वो क्या है, वो websites को जो है, यहाँ पे fetch करने में मदद करता है, using human readable address, यानि की, जो address, हम लोग जैसे www.youtube.com, यह क्या हम लोग पढ़ सकते हैं, तो through YouTube, जो है, इससे हम लोग पता लग रहे हैं कि यहाँ से हम लोग YouTube में हम लोग जो है, जा पाएंगे, तो यह क्या हम लोग पढ़ सकते हैं, so through human readable address, हम लोग जो है, उसको access कर सकते हैं, तो DNS क्या है, यह एक database है, जहाँ पे क्या है, storage रहता है, किसका domains का storage रहता है, समझ मे DNS क्या है, clear है, सरोजी नहीं, अगर clear है, तो message में type कर देना, यहाँ clear है, क्योंकि यहाँ पे वो reactions मेरे को दिखते नहीं है, यहाँ पे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कि tab and window shortcuts, इसके उपर questions आते हैं, कि windows में जो shortcuts, कैसे हम लोग जो है, use कर सकते हैं, आप देखो, control plus D, अगर हम लोग use करेंगे, तो उससे क्या है, bookmark, जो है, जो bookmark है page का, वो जो है open हो जाएगा, bookmark का मतलब क्या है, अगर मालो, जैसे मालो, तुम अगर testbook.com में क्या है, तुम यहाँ पे mock test देते हो, ठीक है, testbook.com में, अब क्या है, तुमको वो website को visit करना है, ठीक है, और अगर मालो, तुम अगर हर बार type नहीं करना चाहते, तो क्या कर सकते हो, उसको वहाँ पे, जो है, set करके रख सकते हो, bookmark के तौर पे, तो gen जैसे ही, तुम bookmark के उपर click करोगे, वो testbook.com जो है, वो open हो जाएगा, या फिर हम लोग बोल सकते हैं, कि जैसे हम लोग जब books पहले पढ़ते थ वहाँ पे हम लोग पहुंच सकते हैं, तो वही सेम काम जो है, ये bookmark करता है, ठीक है, देखो, उसके साथ-साथ, अगर हम लोग एक नया window अगर open करना है, देन हम लोग क्या, यहाँ पे, यूज कर सकते हैं, control plus N, ठीक है, नया window, अब देखो, window के अंदर, जो है, tabs होते हैं, गैसे मा लोग ये window है, इसमें हम लोग multiple tabs open कर सकते हैं, यसे देख्र, आगर Chrome हो पर यहाँ पे Facebook open कर रहे हैं, यहाँ पर YouTube open कर रहे हैं, यहाँ तो यह सब क्या हो गया, tabs हो गया, और यह क्या होगा, एक single window हो गया, तो अगर हम लों को new window open करना हैorse अंट अगर हमलों को लोग को उसидमाल कर सकते हैं अगर हम लोगों को window open करना है डेंड हम लोगों क्या करना है देखो normal window open की समें करना तो इसको अगर तुमको reopen करना है, then क्या करोगे, control plus shift plus T, अब देखो, अगर तुमको अगर ऐसा कोई tab में जाना है, मालो यहां पर क्या है, चार tabs open है, यहां पर यह example में, यहां पर देखो, चार tabs open है, ठीक है, और यह 4 tab में मालो मेरे को दूसरे tab में जाना है, तो मैं कैसे tab at the specified position number on the tab strip, कैसे जाओंगा, control plus, अब देखो, अब देखो, यहां पर हम लोग number put करेंगे, ठीक है, control plus, जो number हम लोग put करेंगे, ठीक है, तो उससे जो है, हम लोग, उस number के tab में हम लोग जा सकते हैं, अगर मालो, अगर हम लोग को last tab में जाना है, then हम लोग क्या करेंगे, control plus 9 हम लोग इस्तमाल करेंगे, तो देखो, यहां पर क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इससे जो है, maximum हम लोग जो है, tabs में हम लोग जो है, navigate कर सकते हैं, अगर हम लोग को last tab में जाना है, देना हम लोग को क्या use करना है, control plus 9 हम लोग को यहां पर use करना है, देखो, अगर हम लोग को next tab में जाना है, then control plus tab, ठीक है, control plus tab, CTRL plus tab की जो होता है, ठीक है, उसको हम लोग को use करना है, देखना, जो caps lock के उपर होता है, tab की, उसे हम लोग इस्तमाल करना है, झाल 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 आलो अभी आ रहा है वाज अच्छा कहा तक कहा तक आवादा रहा था कहा तक बताओ फिर से रिपीट कर देता अच्छा प्रायर तक वहाँ तक सही था उसक बाद परिंट देखो अगर जो पेज उसको अगर तुमको प्रिंट करना है उस प्रिंट करना ना तो याद रखना control-AIDS bstमाल करते हैं अगर तुमकोअ और current पेज को करना इस linear इस्तिमीन करते हैं फ़ाइफ जो की चो फंक्रशन फाइफ जो की है उसका का इस्तिमाल कर सकते हैं, नहीं तो उसके साथ control plus R, R for reload, ठीक है, control plus R का हम लोग इस्त्माल कर सकते हैं अगर देखो, अगर हम लोग को जो, यहाँ पे जो लोडिंग है, ना, यहाँ पे जो लोडिंग है current page का, उसको अगर हम लोग को बंद करना है देन हम लोग यहां पर क्या इस्तेमाल कर सकते हैं escape बटन का यहां पर हम लोग use कर सकते हैं यानि कि मालो तुमारा एक page है मालो यह olive board ठीक है olive board dot com कैसे हम लोग mock test देते हैं olive board dot com में तो मालो यह load हो रहा है मानलो यह बहुत टाइम ले रहा है अब उस लोडिंग को अगर मानलो बंद करना हम लोगों हम लोग कैसे करेंगे escape से हम लोग कर सकती है ठीक है अब देखो find वार यानि की control प्लस F अब इसको हम लोग कैसे इस्तमाल करते हैं जैसे मानलो कोई यह वेबसाइट है अब कोई यह वेबसाइट है मालो बहुत यहां पर बड़ा मालो पैराग्राफ दिया हुआ है ठीक है अगर उसमें से अगर हम लोगों को कोई वर्ड ढूड़ना है या फिर यह मानले तैना जब एससे का रेजल्ट कलता है तो उसमें किया तुमको अपना नाम पड़ता है यहां फिर जोड़ना पड़ता है कैसे डूड़ोगे चलोगों कट्रोल प्लसक्राफ तो उसमें से यहां पर एक लिखने का जगा आज आएक तुम्हारे पास तो वहां पर अपना मालो नाम टाइप कर दो जैसी नाम किया है यहां पर तो वो जो है यहां पर हायलाइट हो जाएगा तो हो अम लोग ऐसे कर सकते थू कंट्रोल फ्लस F तो इससे क्या काम बच जाता है जो जो टाइम है वो क्या है कम लगता है अगर आम लोगो scroll डाून करना वेब पेज में देना हम लोग एसे कर सकते हैं using space बार जो है अम लोग scroll down कर सकते हैं ठीक है छर्ड़ नेक्स्ट नेक्स्ट देखो ब्राउसर प्लग इन आड़ ओन्स और एक्स्टेशन ब्राउसर प्लग इन अड-डन एड एक्स्टेंशन आप लोग इस्टमाल करते हैं जैसे अभी देखना हम लोग अगर लेटर कर रहे हैं ठीक है इमेल में अगरा हम लोग कोई सब्सक्राइब तो ब्राउसर प्लग इन्स्टाइब लोग इन्स्टाइब कर सकते हैं तो यह भी एक एक स्टाइब एक कि अब देखो पुछ ऐसे वेबस आप कर सकते तो उसके लिए क्या है हम लोग यह क्या करते हैं को कि कर सकते जो भी लिखा वा उसका पॉपी कर सकते हैं तो इससे क्या है हम लोग वासे एक एक्ट्रा फीचर आ जाता है उसके साथ साथ हम लोग वेब पेज को इसली कंट्रोल कर सकते हैं तो बोला जा रहे कि कुछ प्लग इन्स जो है वो तुमारा जो ब्राउजिंग एक्स्पिरियंस उसको और एन्हांस कर देता है बाकी क्या है सिर्फ जो है लेजर काम के लिए यानि कि अपना जो मस्ती के लिए हम लोग इस्तमाल करते हैं जैसे मालोग कोई अगर आईसा हम लो है उसके लिए हम लोग जो है कुछ प्लग इन्स का यहां पर इस्तमाल कर सकते हैं तो इसे हम लोग क्याते क्या ब्राउजर प्लग इन्जिन एक आता है रेंडरिंग इन्जिन अब रेंडरिंग इन्जिन क्या है इंपोर्टेंट है देंको रेंडरिंग इन्जिन क्या है ए एक software है, rendering engine क्या है, यह एक software है, यह जो है हर एक browser का आपना खुद का एक rendering engine होता है, हर एक browser का याद रखना हर एक browser का खुद का एक rendering engine होता है, rendering engine क्या है, यह एक software है, that draws text and images on the screen, यानि की, यानि की मानलो एक website है, चीक है, मानलो एक website है facebook.com, facebook.com, अब इसको अगर open करेंगे, तो अगर मालो तुम्हारा प्रोफाइल में अगर जाएं तो यहां पर क्या है तुम्हारा फोटो रहेगा उपर वाले हिस्से में यहां पर तुम्हारा प्रोफाइल फोटो रहेगा फिर यहां पर क्या है मालो तुम्हारा फ्रेंड्स का फॉटो यहां पर दिखाएगा अब वो अब वह क्या फोद्ट भी तो होना चींग क्या फिर मालो यहां पे तुमारा जो नाम है तुमारा जो डिस्क्रिप्टिप्शन है वह सब कहांसे पढ़ाई पर है तो जो इमेजिज है उसको तो लूट भी होना पड़ेगा अब लोट कैसे ओगा थुदिस d रेंडरिंग फिर ओपेरा या फिर अगर Microsoft Edge से अगर तुम अगर अक्सेस कर रहे हो देन वो कौन से एंडरिंग इंजिन यूज़ करेगा ब्लिंक इंजिन यूज़ करेगा अगर तुम सफारी इस्तमाल कर रहे हो देन वेबकेट इंजिन अगर Internet Explorer यूज़ कर रहे हो देन जो एक्सप्लोरर है Internet Explorer उसके लिए है ट्राइडेंट इंजिन और मुजीला के लिए क्या है यहां पर बना लेता है तो देखो अगर कोई भी वेबसाइट है ना उसका जो बेसिक फॉर्माट है यानि कि हम लोग बोल सकते हैं कि उसका जो फ्रेमवर्क है जिसे हम लोग धाचा बोलते हैं वह किससे बनता है वह से बनता है ठीक है उसमें अगर हम लोग को स्टाइलिंग करना है वह किससे बनता है CSS से बनता है में घ्रीयेट से ट्रुक्चर डोवेबसाइट कॉन्टेंट यानि वह फ्रेमवर्क के तरह कान करता है अगर मालो जैसे वह आइडल हो जैसे अग्नेश भगवान का जो आइडल है तो उसमें जो basic framework है, जो बनता है मालो लकडी से या फिर उसके साथ जो straw है, उससे जो बनता है जो basic structure, वो बन जाएगा तुम्हारा html, उसके उपर जो color किया जाता है, जो मिट्टी से जो color किया जा रहा है, ठीक है, मिट्टी लगाने के पाद जो color किया जा रहा है, उसका style ज HTML creates and structures the website's content, and CSS adds style and formatting to these structures, and then javascript, and then javascript का इस्तमाल करते है, वो क्या गरता है, turns those stylized components into something that a user can interact with, and then, अब देखो, अब देखो, यह जो website है, अब यह जो facebook वाला जो यहाँ पर example मैंने लिया था, ठीक है, यह facebook वाला example में, अगर माल लो, तो मैं अगर तुमारे profile picture में, अगर मैं click करता हूँ, यह क्या है तुमारे profile picture में अगर click करता हूँ, then क्या है, next webpage में क्या है, तुमारा profile picture, या तो open हो जागे, या तो उसी webpage में, तुमारा profile picture जो है, वो यहाँ पर दिखेगा, थोड़ा सा enlarged version में दिखेगा, यानि कि हम तुमारा friend का profile में अगर तुम click कर रहे हो, then क्या है, वो friend का profile जो है, वो तुमारे सामने जो है, वो present हो जाएगा, then you can interact with those HTML and CSS styling, ठीक है, तो उसके लिए क्या है, जावा स्क्रिप्ट है, तो through JavaScript, जो है, हम लोग उसके साथ interact कर सकते हैं, यानि कि हम लोग बोल सकते हैं कि HTML क्य है, एक framework है, ठीक है, जिसके उपर क्या है, styling हम लोग देते हैं, जो करता है कौन, CSS करता है, and ये पूरा as a package, इसके साथ अगर human interaction अगर होना है, यानि कि तुमको अगर इसको अगर access करना है, then बीच में middle person क्या होगा, जावा स्क्रिप्ट होगा, ठीक है, बीच में middle person क्या जावा स्क्रिप्ट होगा, उसी के थू जो है, तुम यहाँ पे interact कर सकते हो, समझ में आया, clear है, चरू, next, user interface, next, user interface, ठीक है, अब user interface क्या है, ये जो है, इसका example है, ठीक है, हाँ, जैसे मैंने कहा था, देखो, ये जो है, ये back, और ये जो है forward, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ये navigation button, ये वाला जो hdps, यानि कि youtube.com वाला ये बन जाएगा, तुम्हारा URL, जहाँ पे हम लोग URL input करते हैं, उसको क्या कहा जाता है, address bar, याद रखना, उसको कहा जाता है, address bar, जहाँ पे हम लोग address, URL क्या है, address है, URL क्या है, address है, और address हम लोग जहाँ पे input करते हैं, उसको क् ठीक है उसे हम लोग क्या कहते हैं टैब्स हम लोग कहते हैं यह वाला जो स्टार मार्ग जो है जो हम लोग कहते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं फिवरेट कहते हैं जहां पर हम लोग सर्च करते हैं गूगल के लिए ठीक है तुमने सार्च किया want XBipo means result 2012 तुमने सर्च किया Ohio 507 संद?", तुमने सर्च किया है , जो वेबसाइट जो हम विजिट करना चाहते हैं जो इंपोर्टेंड वेबसाइट से उसकोrimt s ijs Goodbye is खिर सब्सक्राइबेर सक्रों ने इस्तमाल करते हैं वो कहाँ पर आएगा वेब ब्रॉजर तूल बार में हमें देखने को मिलेगे ठीक है तो आ जाते हैं यूजर इंटरफेस में यूजर इंटरफेस क्या है इस कंपोरेंट अलाउज एंडीउजर इंडीउजर समींस वी हुमेंज ठीक है वी हुमन तो इसकां कोई भी उसके साथ इंट्रेक्ट करने में वो मदद करता है ता विजूल एलिमेंट्स इंक्लूड दा एड्ड्रेस बार होम बटन नेक्स्ट बटन और अड़ अधर एलिमेंट्स दाट फेच और डिस्पेड वेब पेज रिक्वेस्टेट वाइदा एंड यूजर ठीक है तो सब्सक्राइब लिए चलो नेक्स्ट आ जाते हैं अड्रेस बार अड्रेस बार क्या है अड्रेस बार शोस्ट वेब अग्ड्रेस आफ दे पेज यू आर लूपिंग आट जैसे यूटूब लॉट्ट कॉम पर एग्जामपल यूटूब कॉम यहां पे जो हैं लोग एड्र अड्रेस इंपूट करते हैं अड्रेस बार और तो गोटो और निव वेब पेज आगर हम लोगों को निव वेब पेज में घर जाना है या तो टाइप करेंगे या तो पेस्ट उए बैच्टर सेज्बार एंड हैं और अटेन उसके बाद पात हम लोग सिंटर परेस करेंगे देन उस website में जो है हम लोगो वो लेकर चला जाएगा ठीक है links links क्या होता है you can go to a different webpage by clicking on a hyperlink अब hyperlink कहा पर होता है देखना बहुत सार website में ठीक है देखना बहुत सार website में एक बहुत बाद बाद लो paragraph या फिर कोई मालनो article दिया गया है अब article के बीच में मालनो यहां पर एक link है link 1 यहां पर मालनो link 2 ऐसे मालनो links दिया गया है ठीक है ऐसे मालनो links दिया गया है यहां पर मालनो कुछ लिखा गया है कि मालो इस्रेल हमास वार ठीक है मालो लिखा गया है यहां पे मालो लिखा गया है कि रश्या उक्रेन वार तो तु मगर उसके उपर अगर क्लिक करोगे ना इस्रेल हमास वार के उपर तु मगर क्लिक करोगे देन एक और जो है टैब ओपन हो जाएगा और उस टैब में क्या है व बारे में लिखा गया है इसका मतलब किया है कि इसके अंदर में एम बेट क्या यहां पर क्लिक करेंगे ना तो एक और टैब जो है यहां पर साइड में ओपन हो जाएगा यहां से जो है हम लोग उस वेबसाइट को एकसेस कर सकते हैं नेक्स आ जाते हैं नेविगेशन बटन नेक्स आ जाते हैं हम लोग नेविगेशन बटन्स में ठीक है नेविगेशन बटन्स क्या है नेविगेशन बटन्स से हम लोग जो है बैकवर्ड और फॉर्वर्ड में जा सकते हैं बैक ओर्ड फॉरवड में जा सकते यसे मानलो फ्वारा और इग्जम्पर वही वेज़बूक एग्जबूकごर लेते हैं जिन्हां यह मानलो यह तुम्हारा प्रोफाल यहांप तुम्हारा इंग प्रोफाल पिक्चर है यहां पे तुम्हारा तो मैं लो एक वेबपेज ओपन हो गया किसी टैब में इन डिफरेंट वेबपेज ओपन हो गया जहांपे तुम्हारा वो कौवर फोटो दिखा रहा है अब मालो यहां से मेरे को फिर से तुम्हारा प्रोफाइल में वाप या वापस जाना है तो मैं क्या करूँगा यह बैक स्ब्रक्रांद आप मांओ होपिय और और अने कुछ यहां पर अनुपिंगेर कम परोड़ कॉ ब morals कि wygląda फॉरेड़ी सु To go back one page. तो एक page जो है वो पीठे चले जाओगे. Once you have pressed the back button, you can press the forward button to go to the forward one page. ठीक है? समझ में आया? Clear है? Clear है? चलो. हाँ, ठीक है. चलो. favorites. favorites क्या है? यहाँ पे हम लोग जो है? ऐसे websites को हम लोग link करके रखते हैं. यहाँ पर हम लोगों को बार-बार जाने का ज़रूँ थे जैसे मालो testbook.com वहाँ पर क्या है तुम डेली मालो mock वहाँ पर लगा रहे हो तो डेली तुमको जाना है तो उसको तुमको as a favorite तुम वहाँ पर जो है उसको link करके रख सकते हो ताकि हर बार जो है तुम उसको click करोगे तो वह testbook.com open होगा तुमको हर बात type करने का ज़रूद नहीं पड़ेगा तो if you find pages you would like to go to again letter you can add them to favorites तो तुम जो है उसको favorites में add कर सकते हो या फिर bookmarks में add कर सकते हो तो instead of having to know the web address just click on the link in your list of favorites अब मालो जैसे हम लोग क्या है बहुत सारे data access करते हैं ठीक है तुमारे एक्जाम है मालो तुमको अभी जानना है मनितरी पॉलिसी के बारे में ठीक है मालो तुमको जानना है मन्तिरी पॉलिसी के बारे में अब मालो तुमको पसंद आया टाइमस ओफ इंडिया वाला मालो तुमको पसंद आया टाइमस ओफ इंडिया वाला अब टाइमस ओफ इंडिया के अंदर में कौन सा पेज के अंदर में वो दिया गया है मंट्री पॉलिसी उतना हेड़ेक तुमको रखना ही नहीं है तुमको क्या करना है उसको डारेक्ली जो टाइम सफ इंडिया में जो दिया गया है वही जो है तुम्हारे सामने प्रेजेंट हो जाएगा ठीक है तो यहीं जो है फेवरेट्स या फिर बुकमर्ट्स का क्लियर है क्लियर है चलिए ठीक मुशी लम दो फेस्बूप हो गया यहां पे यूट्व हो गया यहां पे ट्विटर हो गया जैसे एक्स कहते है हमें if you यंा पर म हो गया तो यहां पर आल्योंट हो गया तो यह सब टो एक के बाद एक हम लोग होगा टैब्स ओपन करते रहते हैं इस सिंगल विंडो फो एप ब्राउजर्स एलाव यू तो हाव मल्टिपल पेजिस मालो मल्टिपल जो वेब पेजिस हैं यहां पर पेजिस के जगह में वेब पेजिस अगर कहेंगे तो जादा बेटा रहेगा ठीक के सो वेब ब्राउजर्स आलाव यू तो हम फेजिपल वेब पेजिसमय उपैज ऑपन मना सेम वेब ब्राउज सरी उज सेपरेंट טंपड तो देखो यूटूब भी मिल रहा है तो क्या है कभी मालो अभी मेरे को फेसबुक करना है कि मैं कभी भी जो है वो चेंज कर सकता हूं एक टाब से दूसरे टाब यू कान क्विकली मूँव बिटूइन टाब्स तो विव दा इंफॉर्मेशन यू नीड तो जो तुम को इंफॉर्मेशन चाहिए उसके लिए जो है तुम डिफरेंट टाब्स के बीच में तुम जो है वहाँ पर मूँव हो सकते हो है आगे बड़े ब्राउशर इंजिन में यह रिफेंट ऑफ एब्रीब मिल्ट रेणी कि थे हम लोगों ने देखा था वो ओजिल does दिखा देखा है न ऊभी नोब दिखा रहिंग यह वाला किइंघन कि है रेंदरिंटी इंजिन क्या करता है क्वहक टेक्स्टोय उसको ड्रा करने मदद करता है अब आप तैक हां अ ब्राउसर एंजिन जो है यह एक इंटर्मीडियरी है देखो एज पर्सन मैंने कुछ वेबसाइट रिक्वेस्ट किया ठीक है अब रेंडरिंग एंजिन क्या करेगा उस वेबसाइट में जो टेक्स्ट है एंड जो इमेज है उसको क्या है लोड करेगा अब बीच में मदद लिए ब्राउसर एंजिन है बीचे मदद करेगा वोट करेंगा पिल्ट करेंग लेगा उसका काम करेगा ये उसके बेसिस पर यह काम करेगा browser engine तो browser engine क्या है user interface and your rendering इंजिन है जो rendering इंजिन है उसके बीच में जो है यह मुडल परशं नहीं जो जैसे एक मीडल परसन है Legislative आ लोगों पता है स्यूर्ण कि बैंक जैसे एक मिडल परसन है Bằng इसक बिश्च में जो पैसा जमा करता है यानि कि डिपोजिटर एंड बोरवर जो लोन ले ठीए बोरवर दिपोजिटर एं बोरवर थो यहां तो यहां पर ब्राौसर इंजिन कर रहा है क्लीयर है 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 नेक्स्ट है html html ठीक है html का full form exam में पूछता है the hypertext hypertext markup language hypertext markup language ठीक है html hypertext markup language css का full form क्या है cascading tile sheets cascading tile sheets और javascript क्या करता है वो logic वो जो है वो logic लगाता है कि जैसे मैंने interact किया तो देन कुछ अगर होगा जैसे मालो photo और enlarge हो के हमारे सामने दिखेगा या फिर आगर मालो किसी link पर हम लोगों ने click किया वहां से दूसरे वेब page open होगा तो इसके लिए क्या चाहिए javascript चाहिए javascript क्या है interact करने में मदद करता है ठीक है javascript क्या है interact करने में मदद करता है the hypertext markup language or html ठीक है यह क्या है it is a standard markup language यह जो है standard है for documents designed to be displayed in a web browser जो documents हम लो web browser पर मालो display करवाना चाहते है for example for example अगर मालो यह website है ठीक है मालो airline reservation system का website है इसमें क्या है जैसे हम लोग website open करें मालो indigo मालो हम लोगों ने open किया indigo airlines का website मालो हम लोगों open किया यहां पर सबसे पहले क्या है indigo का यहां पर जो है picture रहेगा यहां पर इसका picture रहेगा यहां पर देखना एक box देखने को मिलेगा जहां पर यह बोलेगा कि तुम्हारा boarding date काव है boarding date काव है वो date select करो passengers कितने हैं वो select करो ठीक है कौन से class में तुमको जाना है यहां पर मालो उसका कुछ achievements दिया रहेगा indigo का कुछ achievements यहां पर उसके board member का photo रहेगा ठीक है उसके board member का photo रहेगा तो ultimately जो भी चीज हम लोग यहां पर दिखाना चाहते हैं website में ठीक है मालो यह person है इसका मूर्ती बनाना है तो इसका यहां तो उसका सर रहेगा यहां पे हाथ रहेगा यहां पे दो पैर रहेगा यह किसके थ्रू हम लोग करेंगे यह करेंगे हो यह टीमल के थूफ इप यह मोरती में हैजाज का पैर का सरका ठीक है मूंاز का Director i क्या रहेगा ठीक है कौन से स्टाइल में कैसे देखने में को लोगा वो काँ कर सब्सक्राइब के लिए इस सथांट करने के लिए मिडिया क स्क्राइब है जावा स्क्रिप्टiko क्लियर है ना क्लियर है क्लियर है तो देखो HTML क्या है इट इस टैंडर्ड मार्कप लैंग्वेज फॉर डॉकुमेंट्स डिजाइन टूब डिस्प्लेट इन वेब ब्राउसर तो जैसे मैंने कहा कि यहां पे वह अपना पिक्चर दिखाना चाहता है यहां पर जो है हम लोग का जो है वह बुकिंग करने के लिए यहां पर इनफॉर्मेशन है यहां तो उसका बोर्ड मेंबर का फॉर्टो है मालनों यहां तो उसके कुछ एचीवमेंट्स के फॉर्टो है तो जो वह दिखाना चाहता है वह एक पेश में वह कैसे करेगा थूँ html वह करेगा ठीक है लेन आजाते है obsessed vol बाप लचसी जट्ल स्टाइल शीट लंगवेज यह इसका कलर क्या होगा उसका फ़ॉंτ 小ीचर कैसा ピर को CSS हम लोग करेंगे ठीक है अब इसका बाद आयाते हैं जावा स्क्रिप्ट में अगर बात करें जावा स्क्रिप्ट के बारे में तो जावा स्क्रिप्ट क्या करेगा यह जो है आपका CSS and HTML elements जो है उसको change करने में मदद करेगा ठीक है on your website उसको change not visible? एज आप बेर के स्क्रीम का ब्ली मुटता है ला मेर को आल के सस्वाइट सरो ज Armen Üकेर करेंने अब देगा पूसा हुआ है अभी में फोस्टान है परके से लिघ्रम विसाइथ ने भार कैक्ट करेंसे कि अज़े से समझ में आना थासी अग्या 여 फिर कि ठीए सिस नहीं हो पाइब अचिए तीक है जावा स्क्रेट है कि मानलो हम लोगों ने मानलो हम लोगों यह जो सिएस और एस्टाइमल इसको ठीके जो हम लोगों वहाँ पर जो स्टाइलिंग किया है उसमें अगर हम लोगों को चेंजेस कर रहा है या फिर उसके साथ हम लोगों को इंटारेक्ट करना है देन हम लोग क्या इस्तमाल करें वहाँ पर जावस्क्रिप्ट लोगों स्टमाल में अपना सिट कर सकते हैं तो यह जो बूग कर सकते हैं तो यह जो बूग कर सकते हैं तो यह जो बुक करने का यहाँ पर जो डेट डालने का यह सब काम कैसे हो रहा है थ्रू जावा स्क्रिप्ट हो रहा है थीक है थ्रू जावा स्क्रिप्ट हो रहा है थीक है So which gives you the ability to make your site more interactive ताकि हम लोग उसके साथ interact कर सके and engaging for users with animation, embedded video media and more वह लोग फैसर है जो video media है वह भी अम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है इसके अंदर में clear रहे jeff यह वाला देखो जोप्साइट है इसमें अगर हम लोगोर्स करना है है इसमें आधर हम लोगों को क्लिक करना है या फिर केमेरा में क्लिक करना है तो यह सिख्यां को इंट्रैक्ट करने में मदद कर रहा है अब देखो html css javascript यहां पर जो है यहां पर difference दिया गया है html क्या करता है main धाचा बनाता है structure त्यार करता है it controls the layout of the content provides structure for the web page design and the fundamental building block of any web page कोई भी web page का fundamental building block है that is html css के बारे बात करें तो उसमें जो है styling के लिए जो है css है उसमें styling के लिए जो है वो css है it applies style to the web page elements targets various screen sizes to make web page responsive and primarily handles the look and feel of the web page की वो दिखने में कैसा होगा लोग इस्तवाल करेंगे तो लोगों का user experience कैसा होगा वो किसके उपर टिपेंड करता है css के उपर ठीक है देना जाते है जावास्क्रिप्ट जावास्क्रिप्ट क्या करता है जो interactivity है उसको बढ़ा देता है जैसे हम लोगों को अगर जैसे हम लोगों ने अभी देखा कि अगर हम लोगों को फियर अगर बुक करना है तो हम लोग कैसे करेंगे थ्रू जावास्क्रिप्ट यूंकि वो इंट्रैक्ट करने मदद कर रहा ठीक है इड़ाइड इंटरैक्टिविटी टौ वेब पेज इट हैंडल्स कॉम्प्लेक्स फॉंक्शन और फीचर और प्रोग नेक्स्ट आ जाते हैं फॉप ठीक है अब देखना पॉप अपक्या होता है देखना कभी-कभी अगर तुम गूगल मीट ही अगर माल लो तुम अगर वेबसाइट से अगर ओपन कर रहे हो तो देखना वहां पे पॉप अप आ जाता है कि गूगल मीट गूगल मीट वांस ट आफसे स्यूर कैमरा येस और नो गूगल मीट वांस ट्यक्सट एर माइक्रोफोन येस और मॉर्म आता जाता है और ये सब क्या पॉप उपस है user interface display area that can appear as a window in different sizes and screen positions on websites चाहे वो तुम mobile से open करो चाहे वो तुम website से open करो ठीक है तो वो कहीं पे भी जो है वो pop-up आ सकता है so it is a visual interface typically without the site visitors permission वो जहाए अपने आप आ जाता है तो उसे permission नहीं लेता है they pop-up on the screen this is why they are called pop-ups वो screen के उपर अचानक pop-up करता है इसलिए उसका नाम जो है pop-up रखा गया है pop-up can come in different types such as a full screen हो सकते कि पूरा screen में pop-up आ जाया या फिर sidebar या फिर आज़ा बैनर देखो यह क्या है आज़ा बैनर आया ठीक है pop-ups are usually generated by the JavaScript code inserted in the HTML और यह इंसर्टेट रहता है उसी में जो है pop-ups यहां पे इस्तमाल जाता है clear a pop-up क्या है clear a